अप्रैल महीने की शुरुआत गर्मी से हुई थी। हालांकि इस बीच देश के तमाम हिस्सों में मौसम की आंख मिचौली जारी रही, जिससे गर्मी से थोड़ी राहत मिल सकी। अब एक बार फिर दिल्ली समेत देश के तमाम राज्यों में बारिश का सिलसिला जारी हो सकता है। मौसम विभाग की माने तो नई दिल्ली में तापमान में कमी दर्ज की जाएगी। इसी के साथ बारिश से मौसम सुहावना रह सकता है। बता दें, आईएमडी की ताजा अपडेट के अनुसार एक बार फिर लोगों को गर्मी से राहत मिलने वाली है। रिपोर्ट की माने तो मध्य भारत, दक्षिण भारत, पूर्वी भारत, उत्तर पश्चिमी भारत और पश्चिमी भारत में गरज के साथ बारिश देखने को मिल सकती है। वहीं आपको बता दें, नई दिल्ली में आज से अलग एक हफ्ते तक गर्मी और धूप से राहत मिलेगी। यानी आज 27 अप्रैल को न्यूनतम तापमान 22 डिग्री दर्ज किया जाएगा और अधिकतम तापमान 37 डिग्री तक पहुंच सकता है। आईएमडी की रिपोर्ट के अनुसार अगले दो हफ्ते तक आसमान में बादल छाए रहेंगे और बारिश होने की भी संभावना जताई गई है। बता दें, उत्तर प्रदेश के लखनऊ में आज आकाश साफ रहेगा और दोपहर या शाम आंशिक रूप से बादल छाए रहने के आसार हैं। यहाँ का न्यूनतम तापमान आज 22 डिग्री दर्ज किया जा सकता है, वहीं अधिकतम तापमान 37 डिग्री तक पहुंचने की संभावना है। गाजियाबाद की बात करें तो न्यूनतम तापमान 20 डिग्री तक रिकॉर्ड किया जा सकता है, जबकि अधिकतम तापमान सैंतीस डिग्री तक पहुंचेगा। अनुमान है कि गाजियाबाद में बारिश और धूल भरी आंधी चल सकती है, साथ ही पूरे दिन बादल छाए रहने की संभावना है। वहीं मौसम विभाग के अनुसार आज मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के कुछ इलाकों में ओलावृष्टि की संभावना है। अगले पांच दिनों तक यहां गरज के साथ हल्की से मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।